हेलो बच्चों, वेलकम टू माय चैनल. आज मैं आपको पढ़ाऊंगी आपकी बुक की एक्सरसाइज 14.2 Question number 1। बेटा आपको इस क्वेश्चन में कुछ फिगर दे रखे हैं, आपसे कहा है आप बताइए किस फिगर की रोटेशनल सिमेट्रिक ऑर्डर एक से अधिक है। तो बच्चों ये आपको फिगर दे रखा है, ये बच्चों फिगर की ओरिजिनल पोजीशन है। रोटेशनल सिमेट्रिक ऑर्डर होता क्या है? ये जो ओरिजिनल पोजीशन है इससे बेटा जब आप इसे घुमाएंगे, इतनी बार घूमने के बाद वह अपनी ओरिजिनल पोजीशन जैसा ही दिखे, वह बेटा कहलाता है उसका ऑर्डर। अब इस बात को हम प्रैक्टिकली समझेंगे। ये देखिए, ये ओरिजिनल पोजीशन है, ये ओरिजिनल पोजीशन। अब बेटा मैं इसे घुमाऊंगी, जितनी बार घुमाऊंगी उतनी बार बेटा यह जो फिगर है मुझे इस ओरिजिनल फिगर की तरह ही दिखना चाहिए। तो बेटा हम उसे गिन लेंगे और ऑर्डर पता कर लेंगे। देखिए सबसे पहले मैंने इसे घुमाया एक बार, ये मैंने घुमा दिया, ठीक है। मैंने यहाँ से बेटा यहाँ ले आई, एक बार घुमाया, बेटा आप देखिए ओरिजिनल जैसा ही ये वाला फिगर दिख रहा है, मतलब ऑर्डर वन हो गया। अब बच्चों इसे दूसरी बार घुमाती हूँ इस तरह से। अब आप देखिए अभी भी ये फिगर इसकी तरह ही दिख रहा है, ठीक है। ये दूसरी बार घुमाया, अब और घुमाते हैं। अब आप देखिए ओरिजिनल फिगर के जैसा ही दिख रहा है। तीसरी बार घुमाया, अब बच्चों और घुमाते हैं। अब आप देखिए ओरिजिनल पोजीशन जैसा ही ये फिगर दिख रहा है। हमने बेटा इसे चार बार घुमाया, एक बार इधर, फिर इधर, फिर इधर ले गए और फिर इधर। ये बेटा घूम के वापस से अपनी मूल स्थिति में आ गया, ठीक है। चार बार आपने घुमाया इस तरह से बेटा आपने जब यहां से यहां तक घुमाया 90 डिग्री घूम गया, जब यहां से यहां तक घुमाया तो बेटा 180 डिग्री घुमा, और बेटा यहां से यहां तक घुमाया तो 90 90 90, ये पूरा हो गया 270 डिग्री। और बेटा जब यहां से यहां तक घुमाया तो कंप्लीट रोटेशन हो गया 360 डिग्री। इस तरह से आपने इस फिगर को चार बार घुमाया, चारों ही बार बेटा वह अपने ओरिजिनल फिगर की तरह ही दिखा। इसका मतलब आप कह सकते हो रोटेशनल सिमेट्रिक ऑर्डर 4 होगा। ये बेटा एक से ज्यादा है। आपसे यही पूछा था किस फिगर का सिमेट्रिक ऑर्डर एक से ज्यादा होगा, तो बेटा इसका सिमेट्रिक ऑर्डर एक से ज्यादा है। अब बच्चों इस फिगर को चेक करेंगे क्या इसका रोटेशनल सिमेट्रिक ऑर्डर एक से ज्यादा है या नहीं। तो बेटा ये फिगर की ओरिजिनल पोजीशन है इस तरह से। अब बच्चों हम इसे घुमाएंगे, जितनी बार घुमाने पर यह ओरिजिनल पोजीशन की तरह ही दिखा वह उसका ऑर्डर हो जाएगा। देखिए सबसे पहले बेटा मैंने इसे इस तरह से घुमाया, अब आप देखिए ये बेटा अपनी ओरिजिनल फिगर की तरह ही दिख रहा है। देखिए ट्रायंगल शेप ही दिख रहा है, मतलब एक बार घुमाया हमने, यह मूल या ओरिजिनल फिगर की तरह ही दिख रहा है। अब इसे दूसरी बार घुमा लेते हैं। दूसरी बार घुमाने पर भी ये फिगर अपने ओरिजिनल फिगर की तरह ही दिख रहा है। अब बेटा हम इसे तीसरी बार घुमा देते हैं। ये तीसरी बार घुमाया, अब आप देखिए ये बेटा अपने ओरिजिनल फिगर की तरह ही दिख रहा है। मतलब तीन बार घुमाने पे प्रत्येक बार ये फिगर इस ओरिजिनल फिगर की तरह ही दिखा। इसका रोटेशनल सिमेट्रिक ऑर्डर बच्चों तीन होगा। ये एक से ज्यादा है, हम कह सकते हैं यह वह फिगर है जिसका रोटेशनल सिमेट्रिक ऑर्डर एक से अधिक है। अब बच्चों इस फिगर को हम चेक करेंगे इसका रोटेशनल सिमेट्रिक ऑर्डर एक से अधिक है या नहीं। तो बच्चों देखिए अभी इस पोजीशन में है, सबसे पहले इसे घुमाते हैं। ये देखिए घुमाया, क्या इसके जैसा ये ओरिजिनल फिगर दिख रहा है? बिल्कुल नहीं दिख रहा है। तो और घुमाइए, ये घुमा दिया। अब आप देखिए क्या ओरिजिनल पोजीशन की तरह ये दिख रहा है? बिल्कुल नहीं दिख रहा है। क्यों? क्योंकि बेटा ये इधर की तरफ है, ठीक है, और ये जो बॉक्स है बेटा अपोजिट डायरेक्शन में है। फिर से घुमा दीजिए, ये घुमा दिया। ये बच्चों कंप्लीट आपने 360 डिग्री घुमा दिया। अब आप देखिए ये जो ओरिजिनल फिगर और ये फिगर सेम हो गए। मतलब एक बार बेटा पूरा आपने 360 डिग्री घुमाया तब जाके बेटा ये ओरिजिनल फिगर की तरह दिख रहा है। इसका मतलब इसका रोटेशनल सिमेट्रिक ऑर्डर वन होगा। आपसे क्वेश्चन में कहा है आप बताइए किस फिगर का रोटेशनल सिमेट्रिक ऑर्डर एक से अधिक होगा। तो बेटा इसका तो एक है, तो हम कह सकते हैं इसका एक से अधिक नहीं है। अब बच्चों इस फिगर का रोटेशनल सिमेट्रिक ऑर्डर पता करेंगे। ये देखिए, अब बच्चों आप ध्यान दीजिए, ओरिजिनल फिगर की तरह ये पूरा फिगर है। सबसे पहले इसे हम घुमाएंगे। ये आपने एक बार घुमाया। अब चेक कीजिए क्या बच्चों ये ओरिजिनल फिगर की तरह दिख रहा है? बिल्कुल नहीं दिख रहा है। फिर और घुमाइए, ये हमने कितना घुमा दिया? ये बेटा हमने 180 डिग्री घुमा दिया। अब बच्चों ये ओरिजिनल फिगर की तरह बिल्कुल दिख रहा है, मतलब इसका एक ऑर्डर तो हो गया। अब इसे और घुमाइए, ये घुमा दिया। अब बेटा आप देखिए ये ओरिजिनल फिगर की तरह नहीं दिख रहा है। फिर और घुमाइए। अब बच्चों हमने पूरा 360 डिग्री तक घुमा दिया। अब ये बेटा पूरा ओरिजिनल फिगर की तरह दिख रहा है।
इसका मतलब एक बार हमें यहाँ दिखा था और दूसरी बार बेटा हमें यहाँ दिखा ओरिजिनल फिगर की तरह। इसका ऑर्डर हो गया दो। आपसे क्वेश्चन में कहा है किस फिगर का रोटेशनल सिमेट्रिक ऑर्डर एक से अधिक होगा। इसका रोटेशनल सिमेट्रिक ऑर्डर टू है, एक से अधिक है। अब बच्चों हम चेक करेंगे इस फिगर का रोटेशनल सिमेट्रिक ऑर्डर क्या होगा। सबसे पहले हम इसे देखें, ये बिल्कुल ओरिजिनल फिगर की तरह दिख रहा है। इसे हम थोड़ा सा घुमा लेते हैं। ये मैंने घुमा दिया, ये एक बार घुमाया, एक बार घुमाने पर वह अपनी ओरिजिनल पोजीशन की तरह दिख रहा है। इसका ऑर्डर एक हो गया। अब आगे चलते हैं और घुमा के देख लेते हैं। ये बच्चों दूसरी बार घुमाया, देखिए ओरिजिनल फिगर की तरह दिख रहा है। इसका ऑर्डर अब दो हो गया। अब फिर से घुमाइए, अब देखिए ये बेटा ओरिजिनल फिगर की तरह दिख रहा है। इसका मतलब तीन बार घुमाया, तीनों ही बार बेटा ये फिगर ओरिजिनल फिगर की तरह ही दिख रहा है। हम कह सकते हैं रोटेशनल सिमेट्रिक ऑर्डर तीन होगा। इस तरह से बेटा हम कह सकते हैं ये जो फिगर है इसका रोटेशनल सिमेट्रिक ऑर्डर एक से अधिक है। अब बच्चों इस फिगर का रोटेशनल सिमेट्रिक ऑर्डर पता करेंगे। ये बेटा ओरिजिनल फिगर है इस तरह से। अब सबसे पहले इसे हम घुमाएंगे। ये देखिए मैंने एक बार घुमाया, मतलब कितना घुमा दिया, 90 डिग्री घुमाया बच्चों। एक बार घुमाने पर वह ओरिजिनल फिगर की तरह ही दिख रहा है, ऑर्डर एक हो गया। अब बच्चों दूसरी बार इसे मैंने घुमाया, अब आप देखिए अभी भी बेटा ये ओरिजिनल फिगर की तरह ही दिख रहा है। ठीक है, मतलब इसका ऑर्डर अब क्या हो गया, दो हो गया। दो बार घुमाया है इसलिए दो हो गया। अब फिर से घुमाया, अब देखिए ये बेटा ओरिजिनल फिगर की तरह ही दिख रहा है। हम कह सकते हैं अब इसका ऑर्डर तीन हो गया। क्यों? क्योंकि तीन बार घुमा दिया। अब बच्चों वापस से घुमाइए, इस तरह से घुमाया। अब आप देखिए ओरिजिनल फिगर की तरह ही दिख रहा है। चार बार घुमाया, चारों बार बेटा यह ओरिजिनल फिगर की तरह ही दिखा। हम कह सकते हैं इस फिगर का रोटेशनल सिमेट्रिक ऑर्डर चार होगा, फोर होगा। ये बेटा एक से अधिक है। इस तरह से बेटा हमने पता करा किन किन फिगर के रोटेशनल सिमेट्रिक ऑर्डर एक से अधिक हैं। सिर्फ बच्चों सी फिगर को छोड़ के सभी फिगर के रोटेशनल सिमेट्रिक ऑर्डर एक से अधिक हैं। चलिए फिर मिलेंगे, फिर कुछ नया सीखेंगे। तब तक के लिए गुड बाय।